समोसा ये कैसे डिश का नाम है जिसे सुनते ही मूँ में पानी आने लगता है भारत में अधिकतल जगाओ पर आपको समोसे बिकते हुए मिल ही जाएंगे और समोसे तो आपने बहुत खाए होंगे लेकित या आपने गुटका, पत्थर और कॉन्णम वाले खाई हैं अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या मैं बोल रही हूँ दरसल महराश्टर के पूने से एक चोकाने वाली खबर सामने आई है जैसे सुनकर आप अपना माथा पीट लेंगे पूने के पिंपरी चिचवार इलाके में एक आटो मुबाइल कंपनी में सप्लाई किये गए समोसे में आलो की जगा, कॉन्डम, कुटको और पत्थर पाई गए ये बात अब पुलिस तक पहुँच गई है इस घटना के बाद पाँच लोगों पर मामला दर्च किया गया है पुलिस ने बताया कि जिन लोगों के खिलाफ केस दर्च किया गया है उन में सब कॉदिनेटिंग फर्म के दो करमचारी भी शामिल है जिन्हें समोसे की सप्लाई करने के लिए कहा गया था बाकी तीन आरोपी भी ऐसी एक फर्म में पार्टनर थे जिन्हें पहले मिलावट की आरोप में हटा दिया गया था इन तीनों ने बिजनस की दुश्मनी में ये साज इश्रची पुलिस की जान से पता चला है कि कमपनी को समोसा सप्लाई करने का ठेका रद होने के बाद नरास ठेकेदार ने अपने करमचारियों के साथ मिलकर समोसे में कॉंडम, गुटक और पत्थर मिलाकर समोसे के नए सप्लाइर की छवी खराब करने की साज इश्रची थी चिकली थाने के पुलिस निरक्षक ज्यानेश्वर काटकर ने इस बाद की जानकारी दी है पुलिस ने बताया कि आटो मुबाइल कमपनी की कैंटीन में खाना सप्लाई होता है गम्पनी ने कैंटीन में समोसा सप्लाइ करने की ये किसी दूसरी ठेकेदार को ठेका दिया था जिसके बाद अटो कम्पनी के कुछ करम्चारियों ने खाने को लेकर शिकायत की करम्चारियों ने बताया कि समोसा में कॉंडम, गुठका और पत्थर पाए गए हैं जिन पाँच लोगों की खिलाफ शिकायद दर्श की गई है उनमें SR Enterprises के मालिक रहीम शेक, अजहर शेक, मजहर शेक, करमचारी फिरोशेक और विक्की शेक शामिल है चिकली पुलिस स्टेशन में CRPC की धारा 328-120B के तहत मामला दर्श किया गया है